36 गड़ में कुपोशन और नकसल के लावा एक और समस्या सरकार के साथ प्रिदेश वासियों के लिए परेशानी का सबा बन गया है हाथी प्रिदेश के एक चौथाई के करेब जिलों में आतंग मचाय हुए हैं जिससे लोगों के जीवन के साथ उनको आर्थिक नुकसान भी पहुँच रहा है हाला कि सरकार हाथियों के आतंग को रोकने की हर संभव कोशी को रोकने में भी लगी हुई है हाली में सियम भुपेश बगेल ने कहा कि 36 गड़ में नकसलवाद से बड़ी समस्या कोपोशन है बेशक ये भी एक बड़ी समस्या है लेकिन अब ज़रा ये तस्वीर देखिए ये तस्वीरे किसी चिडिया घर की नहीं ना ही किसी अलेफेंट रिजर्व की है ये इंसानों की बस्ती है जहां लोगों में इतना डर बैठ गया है कि उनका घरों से बाहर निकलना मुश्किल हो गया है तो इन तस्वीरों से साफ है कि 36 गड़ में नकसलवाद और कोपोशन की ही तरहा हाकियों की समस्या भी एक बड़ा मसला है 36 गड़ के कई इलाके ऐसे हैं जहां गजराजों की दस तक आए दिन लोगों को परिशान करती है तो ये 36 गड़ के वो इलाके हैं जहां हाथियों की चहल कदमी है अब सवाल ये है कि क्या ये चहलकद्मी या फिर दहशत इसी तरह कायम रहेगी या इसके लिए कोई कदम भी उठाए गए है तो बता दे कि हाथियों की वज़ा से होने वाली मौत की मामले में 36 गड़ चौथे नंबर पर है जबकि देश में हाथियों की सबसे ज़्यादा संख्या करनाटक में है करनाटक में 36 गड़ के मुकाबले मौत का आकड़ा करीब 40% तक कम है 36 गड़ में प्रोजेक्ट एलिफेंट के नाम पर 10 साल में करीब 64 करोड रुपए खर्श कर दिये गए 2018 में 36 गड़ में सबसे ज़्यादा 1307 करोड रुपए खर्श किये गए है सोलर फेंसिंग मधुमक की पालन रेडियो कॉलर जैसे उपाई किये गए 2011 से 17 के बीज 45 करोड रुपए से अधिक की राशी खर्श की गए फिर भी 36 गड़ में मौतों की संख्या कम होती नहीं दिख रही है अब सवाल ये है कि आखिर हाथी आए दिन इंसानों की बस्ती में क्यों घुसे चले आते हैं आखिर उनकी ऐसी क्या मजबूरी है तो दरसल 36 गड़ के सर्गुजा जश्पूर और कॉर्बा में हाथियों का निवास है महासमुन धमतरी और गरियबन जिले में भी हाथियों का जुल ओडिशा से आता है इस जुल के हाथी भटक कर कभी कभा राजधानी रायपूर की सीमा में आ जाते हैं एक तालिस फीजदी से अधिक वनशेतर वाले सर्गुजा जश्पूर और कॉर्बा जिले में घने जंगल है सर्गुजा जश्पूर और कॉर्बा के इन ही लाकों में कोईला खदाने भी हैं खदानों के कारण जंगल कट रहे हैं और हाथियों के लिए भोजन कम पड़ रहे हैं एक व्यस्क हाथी रोजाना 300 से 400 किलो तक फल पते और दूसरी चीज़ें खाता है व्यस्क हाथी को एक दिन में करीब 1.500 लिटर पानी की भी ज़रूरत होती है इस कारण हाथी ऐसी जगों की तलाश करते हैं जहां उन्हें भोजन पानी मिल सकी मतलब साफ है कि 36 गड़ में कहीं न कहीं हाथियों का आशियाना सिमट रहा है सिमटते जंगल हाथियों को इंसानी बस्ती में घुसने पर मजबूर कर रहे हैं इस वज़ा से कभी हाथी तो कभी आम लोग इसका शिकार हो रहे हैं हाथियों और इंसानों के भड़ते द्वंद के बीच मुआवजे का मरहम तो लगा दिया जाता है लेकिन ये शायद समस्या का स्थाई समधान नहीं है हाथियों का सरक्षन और इंसानों की जिन्दगी दोनों एहम है लहाजा इस दिशा में कोई ठोस कदम उठाए जाने की सक्त जरूरत है टीम न्यूज स्टे